हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का जो प्री बोर्ड का पेपर है वो ये पेपर यहाँ पे आप सभी को हल कराएंगे। यही पेपर आप सभी के प्रत्येक स्कूल में पूछा जा रहा है, तो इसका संपूर्ण हल आप जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम क्लास 10 के इंग्लिश का पेपर का सॉल्यूशन कराने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है। आपको देखिए पेपर हल करने के लिए टाइम जो रहता है 3 आवर 15 मिनट का संपूर्ण समय रहेगा। आपको जो मैक्सिमम मार्क रहेगा आपका 70 नंबर का रहेगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिए रहते हैं। यहाँ पे देखिए जो पहला आपका इंस्ट्रक्शन है, इसमें 15 मिनट जो रहता है आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय रहता है। आपको ऑल क्वेश्चन करना कंपलसरी है, ठीक है। इसमें आपके दो पार्ट होंगे, पार्ट ए और पार्ट बी होंगे। पार्ट ए में जो होता है कि 20 आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, जिसे आपको क्या करना रहता है, ओ एम आर सीट पे हल करना रहता है, ठीक है। और जो पार्ट बी रहेगा उसमें आपको क्या करना रहेगा, डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन, वर्णनात्मक प्रश्न रहते हैं, ठीक है। तो इसके कुछ आपके जनरल इंस्ट्रक्शन होते हैं, इसको आप ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपका पार्ट ए स्टार्ट होता है, जिसमें आपके बीस नंबर, 20 नंबर के पूरा टोटल आपके क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। बहुविकल्पी आपके क्वेश्चन हैं। यहाँ पे 1 से 3 तक आपको क्या करना है कि read the following passage carefully and choose the correct option to answer the question that follow. आपको देखिए इसमें क्या करना रहता है कि जो 1 से लेकर 3 तक क्वेश्चन दिया गया है, इसमें यहाँ पैराग्राफ दिया गया है। इस पैराग्राफ को यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद यहाँ पे इससे संबंधित 3 क्वेश्चन पूछा गया है, उसका आंसर आपको देना है। देखिए यहाँ पे जो 3 क्वेश्चन पूछा गया है यही पैराग्राफ में से आंसर आपको मिल जाएगा। देखिए आप पैराग्राफ को पढ़ के कैसे आंसर निकालते हैं आप सभी को बताते हैं। देखिए पहले पैराग्राफ ध्यान से पढ़ लीजिएगा। Subhash Chandra Bose was a great leader of India. His countrymen called him Netaji because he led them on the right path. He was imprisoned many times but he soon found out the more efforts should he be made to make India free. ठीक है, द ब्रिटिश सोवर। देखिए यहाँ से यहाँ तक पूरा पैराग्राफ आप पढ़िएगा। देखिए अब क्वेश्चन जो है इसको हम निकाल के इसमें से आंसर आपको बताते हैं कैसे निकाला जाता है। देखिए यहाँ पूछा है हु वाज सुभाष चंद्र बोस, यानी सुभाष चंद्र बोस कौन थे। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या दिया है, Subhash Chandra Bose was a great leader. Subhash Chandra Bose क्या थे, एक ग्रेट लीडर थे। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन को ध्यान से पढ़ लीजिए, एक ग्रेट लीडर, ग्रेट टीचर थे, ग्रेट साइंटिस्ट या नन ऑफ द एबव। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है आपका, एक, तो सुभाष चंद्र बोस क्या है, एक ग्रेट लीडर है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए दूसरा नंबर का, Give me blood and I will give your freedom, who said this statement. देखिए आप इस बिना पैराग्राफ, पैराग्राफ को पढ़े इसका आंसर दे सकते हैं। कैसे देंगे, देखिए यहाँ पे क्या पूछा है, गिव मी ब्लड यानी कि तुम मुझे खून दो, and I will give you freedom, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ये वाक्य किसने कहा था? तो आप सभी को पता है कि सुभाष चंद्र बोस, लेकिन ये नहीं पता है फिर भी इसका आंसर कैसे देंगे। देखिए जब ये कामा में रहता है ना इस तरह करके इन्वर्टेड कामा में, तो इस पूरे वाक्य में आप पढ़िएगा कि, अ, इन्वर्टेड कामा दिया क्या यहाँ पे। जब ध्यान से देखेंगे देखिए इन्वर्टेड कामा सिर्फ यहीं से दिया है, तो ये पढ़िएगा ध्यान से यहाँ से यहाँ तक। देखिए लिखा है यहाँ पे कि give me blood and I will give you freedom, ये कहाँ पे लिखा है? पूरा वाक्य यही लिखा है ना। ये किसने स्टेटमेंट दिया गया था? सुभाष चंद्र बोस के बारे में कहा जा रहा है, तो सुभाष चंद्र बोस ने ही इसे कहा था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी वाला ऑप्शन, आप यहाँ से आंसर निकाल सकते हैं। अगला देखिए, Indian National Army was organised by, यानी इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना मतलब किसने किया था। देखिए यहाँ पे इन्वर्टेड कामा में है ना, तो अब देखिए इंडियन नेशनल इस जब वाक्य को पूरा पढ़ेंगे आप तो पढ़ते पढ़ते देखिए इन्वर्टेड कामा खोजिएगा, इन्वर्टेड कामा कहाँ पे लिखा है ना, मतलब इन्वर्टेड कामा कहाँ पे दिया है। देखिए यहाँ से आप चले आइए, देखिए आगे बढ़ते रहिए, जब आगे बढ़ेंगे तो इसमें लिखा होगा इंडिया आर्मी। देखिए यहाँ पे कहाँ पे दिया है देख लीजिए, यहाँ पे ध्यान से देखिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो देखिए यहाँ पे ही organise the Indian National Army, तो देखिए यहाँ पे कि ही ऑर्गेनाइज मतलब उसने, उ-, उन्होंने ऑर्गेनाइज किया था इंडियन नेशनल आर्मी का, ठीक है। तो इंडियन नेशनल आर्मी का ऑर्गेनाइज किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस ने ही किया था। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सुभाष चंद्र बोस। तो देखिए जितने भी आपको पैराग्राफ से आपको आंसर पूछता है तो पैराग्राफ को आपको ध्यान से पढ़ना रहता है। इसी पैराग्राफ से जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है इसी पैराग्राफ में से आपको मिल जाएगा। तो ध्यान से पढ़ेंगे तो सबका आंसर आपको पैराग्राफ में से ही मिल जाता है, ठीक है। अब देखिए आगे क्वेश्चन आपका क्या पूछता है, ध्यान से देखिए 4 से 8 तक। Choose the correct option to answer the following. यहाँ पे अब ग्रामर से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछा है। अब यहाँ पे देखिए पहला जो चौथा नंबर का क्वेश्चन है, देखिए इसका आंसर कैसे आप निकालेंगे। She has dot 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 to the party. देखिए आप ग्रामर जब ट्रांसलेशन आप पढ़े होंगे तो आपको पता है कि जब हैज़ आता है तो हैज़ के बाद हमेशा वर्ब का कौन सा फॉर्म लगता है, तो वर्ब का हमेशा थर्ड फॉर्म लगता है। तो देखिए गो फर्स्ट फॉर्म है, वेंट सेकेंड फॉर्म है, गॉन क्या है थर्ड फॉर्म है, और गोइंग तो I N G जोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि ये सी वाला यहाँ पे क्या भरा जाएगा, गॉन भरा जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये इससे आप पहचान, जैसे हैज़ हैव लगा रहे इसके तुरंत बाद आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म ही लगता है। तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा, गॉन, तो इसका मतलब तीसरा वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अगला देखिए, if you do not any work you are, कहने का मतलब है यदि तुम कोई काम नहीं करते हो, यहाँ पे क्या मतलब है, यदि यदि तुम कोई काम नहीं करते हो तो उसे क्या कहेंगे? ठीक है, उसे लेजी कहेंगे। लेजी मतलब होता है सुस्त कहेंगे, एक्टिव मतलब होता है फुर्तीला, लेबोरियस कहेंगे या ऑल ऑफ द एबव कहेंगे। देखिए यदि तुम कोई काम नहीं करते हो तो उसे क्या कहा जाता है? तो लेजी कहा जाता है, मतलब सुस्त कहा जाता है, तो वो लेजी कहा जाता है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। एक्टिव मतलब फुर्तीला होता है, मतलब काम करने मतलब फुर्तीला होता है, तो एक्टिव तो होगा नहीं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? लेजी होगा। समझ में आ गया? अब देखिए अगला नंबर, छठवां नंबर का, rearrange the following word clusters to make a meaningful sentence. मतलब जो यहाँ पे दिया है आपके खंड में इधर उधर करके दे दिया है शब्दों को, कर्ता क्रिया सब आपका अलग अलग दिया है। जब अलग अलग दिया है तो इसे मीनिंगफुल एक सेंटेंस आपको देखना है। यहाँ पे इससे संबंधित चार ऑप्शन है, इसी ऑप्शन को देख के यहाँ पे बताना है। तो देखिए from God a precious life is to gift us, यहाँ पे जब मिलाएंगे तो देखिए लाइफ, देखिए टू अस तो ये वाला तो ऑप्शन हो नहीं सकता है, फ्रॉम पहले लगेगा नहीं तो ये वाला ऑप्शन मत लीजिएगा। देखिए life is precious gift to us, मतलब लाइफ जो है हमें गिफ्ट के रूप में मिला है फ्रॉम द गॉड, मतलब ईश्वर के द्वारा। देखिए ये ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? सही हो जाएगा। मतलब जो जीवन हमें मिला है ईश्वर के द्वारा क्या हुआ है, हमें एक गिफ्ट के रूप में मिला है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन आप सही लगा लीजिएगा। ठीक है, अगला देखिए सातवां नंबर का, which of the following words in the misspelled, मतलब यहाँ पे आपको क्या बताना है कि misspelled, which of the following words in the misspelled, मतलब मिस स्पेल्ड यहाँ पे मीनिंग कौन सा है यही बताना है आपको। ठीक है, देखिए यहाँ पे आपको मिस स्पेल्ड बताना है। ऑप्शन को देखिए ध्यान से जब पढ़ेंगे सभी, देखिए यहाँ पे रिसीव लिखा है, यहाँ पे भी रिसीव, यहाँ पे भी रिसीव, यहाँ पे रिसीव। तो देखिए यहाँ पे जब पढ़ेंगे तो इसमें सही कौन है, तो ये वाला रिसीव आपका जो लिखा गया है R E C E I V, receive मतलब होता है प्राप्त करना, तो इसका सही क्या होगा, ये वाला होगा। ठीक है, मिस स्पेल्ड क्या होगा, ये वाला सही वाला होगा ना, मतलब ये बताना था आपको कि इन सब में कौन सही है, तो ये वाला सातवां का ए वाला हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका, आठवां नंबर का, कि it has been running morning. तो देखिए यहाँ पे हैज़ बीन रहता है ना, तो I N G verb में जोड़ा जाता है। इसके बाद मॉर्निंग जो निश्चित समय होता है उसके पहले आप क्या लगाते हैं, हमेशा सिंस लगाते हैं। यहाँ पे क्या लगेगा, यहाँ पे आप सिंस लगाइए, क्या भरना है आपको, सिंस। यहाँ पे इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब देखिए नौ से दस तक, अब फिर आप फिर आ, यहाँ पे पैसेज आपको दिया है, इस पैसेज को ध्यान से पढ़ना है। पढ़ने के बाद नौ और दस जो क्वेश्चन दिया है इसका आंसर आपको यहाँ पे देना रहेगा। देखिए आप इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है, कि with a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flower. तो पूरा जब पढ़ लीजिएगा। देखिए हम सीधे आपको आंसर बताते हैं। देखिए नौ नंबर का, लेंचो लुक्ड सेटिस्फाइड, यानी लेंचो सेटिस्फाइड दिखाई दिया जब, मतलब वेन माने कब। तो देखिए यहाँ पे पढ़ेंगे तो यहाँ पे लेंचो लुक्ड सेटिस्फाइड के बाद बाद आपका शब्द जो मिलेगा, जैसे यहाँ पे देखिए he saw his children playing, he saw his wife looking, तो he saw his field of ripe corn, he saw ही हेवी डाउन पोर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप जब इसको पढ़ेंगे, देखिए यहाँ पे पहला ही वाक्य पढ़िए, देखिए विथ ए सेटिस्फाइड, देखिए यहाँ पे सेटिस्फाइड लिखा है ना। अब आके इसमें से खोजिए क्या यहाँ पे दिया एक्सप्रेस ही रिगार्ड, ठीक है, the field of rope of corn, देखिए ये वाला शब्द, और देखिए कहाँ पे दिया field of ripe corn, ripe corn कहाँ पे दिया, तो देखिए राइप कॉर्न ये दिया है ना, ये मिल गया। तो इसका मतलब सी वाला ऑप्शन क्या लगा दीजिएगा आप, सही जवाब लगा लीजिएगा। तो ऐसे करके शब्दों को आप मिला के इसका आंसर निकाल सकते हैं, समझ में आ गया ना। जैसे देखिए आपका दसवां नंबर का जो क्वेश्चन है, देखिए the boy ran out of the house to, अब पहले ऑप्शन को पढ़ लीजिए, प्ले हॉकी दिया है, कॉल्ड कॉर्न फ्लावर्स दिया है, फादर सिल्वर कॉइन्स दिया है, कलेक्ट द हेल स्टोन दिया है। अब देखिए आप इसको पढ़िएगा, हम पहले से पढ़े हैं, इसको आप डायरेक्ट आपको बता देते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, कैसे निकालेंगे। कलेक्ट द हेल स्टोन, जब इसको पढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पे लिखा है, यहाँ से देख लीजिए थोड़ा, the boys exposing themselves to the rain ran out to collect the frozen pearls, ठीक है। देखिए यहाँ पे कलेक्ट द, यहाँ फ्रोजन पियर्स जब इसमें खोजेंगे तो कहीं पे नहीं दिया, लेकिन इसका मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, पियर्स जब देखिए वर्षा होगा तो क्या होगा, भारी बर्फ पड़ेगा, तो उसको क्या कलेक्ट करना है। तो ये फ्रोजन पियर्स का मतलब यहाँ पे है कि हेल स्टोन क्या है, यहाँ पे हेल स्टोन को क्या कर रहा है, कलेक्ट कर रहा है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप शब्दों को पकड़ के शब्द को मिला के आप इसका आंसर आप निकाल सकते हैं इस तरह, ठीक है। अब देखिए ग्यारह से तेरह तक, choose the correct option to answer the following question. अब देखिए यहाँ पे पढ़िए, अब ये आपके बुक का है, यदि आप बुक पढ़े होंगे अच्छे से तभी आप इसका आंसर सही से दे सकते हैं। देखिए क्या है आपका कि how did Kisa feel at first on being unable to find such seeds, ठीक है। तो अब जब ये पढ़े रहेंगे, देखिए यहाँ पे क्या होता है कि how did Kisa feel at first on the being unable to find such seeds, ठीक है। सीड्स मतलब होता है बीज। देखिए इससे क्या होता है कि वियरी था, होपलेस दोनों थे, ठीक है। तो कीसा फील, जो कीसा थी वो फील मतलब महसूस कर रही थी, कीसा जो है वियरी और होपलेस दोनों महसूस कर रही थी, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। बारहवां नंबर का देखिए, who is the author of the lesson madam rides the bus, यानी कि मैडम राइड्स द बस जो पोयम है उसके बारे में आथर कौन है, यानी उसके आथर कौन है। जैसे madam rider rides the bus जो है इसके आथर कौन है बताना है। अब पढ़े होंगे बुक में तो madam rides of the bus जो इसके जो आथर हैं विली कन्ना है, इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आप इसके बारे में जब जानते रहेंगे तभी इसका आंसर आप दे सकते हैं। तो बुक से भी आपके कम से कम बुक से आपसे जो प्रश्न पूछता है दस नंबर का रहेगा बहुविकल्पी के रूप में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, और दस नंबर का आपको ग्रामर से रहता है, ठीक है। तो ग्रामर भी और ये दोनों पोर्शन आपका सही होना चाहिए तभी आप इसका आंसर सही से दे सकते हैं।
तेरहवां number, who is the author of a baker from Goa, एक बेकर फ्रॉम गोवा जो है, ठीक है, इसके आथर कौन है, ठीक है। देखिए दो तो आपसे आथर के बारे में पूछ दिया कि इसके आथर कौन है। देखिए अरूप कुमार गुप्ता हैं, लोकेश एब्रोल हैं, या लूसिया रोड र, र, ये क्या है, लूसिया रोड राइगेस है, नन ऑफ the above है, ठीक है। तो देखिए आप इसके बारे में जानते रहेंगे तभी इसका आंसर दे सकते हैं। तो देखिए ए बेकर फ्रॉम गोवा जो है लूसिया रो, रोड राइगस है ना, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, इसका सही जवाब सी वाला होगा, ठीक है। अगला देखिए चौदह से पंद्रह तक, read the following extract and choose the correct option to answer the following question. मतलब यहाँ पे देखिए फिर पैराग्राफ दे दिया आपका, ठीक है। अब इसको पढ़ना है, पढ़ने के बाद इसका आंसर देना है। तो पहले आप यहाँ पे क्वेश्चन पढ़िए, फिर इसके बाद इसका आंसर निकाल सकते हैं। देखिए क्या है, हु कंपोज दिस लाइन, ठीक है, हु कंपोज दिस लाइन, मतलब ये लाइन जो लिखा गया है किसके द्वारा लिखा गया है ये बताना है आपको। तो देखिए ये भी आपके बुक का सवाल है। Tonight is fresh he whole moon shines in sky still open, the smell of the leaf leaves and lichen still reaches like a voice into a to room, my head is full of voice पर। मतलब ये देखिए आपके बुक का है, ये बुक आप पढ़े रहेंगे तो इसका आसानी से आप आंसर दे सकते हैं। यानी कि ये जो लाइन लिखा गया है, देखिए हु कंपोज दिस लाइन, मतलब ये लाइन जो है किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये लिखा गया है एड्रीना रिच के द्वारा। किसके द्वारा द्वारा लिखा है, तो रिच के द्वारा लिखा गया है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए what shines in the night, यानी रात में क्या चमकता है। तो रात में आप सभी को पता है कि मून चमक रहा है, होल मतलब पूरा, यानी पूर्ण रूप से क्या चमक रहा है, मून। तो यहाँ पे देखिए मून शब्द खोजिए कहाँ पे दिया है, देखिए फुल मून, तो यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन तो आपको इस पैराग्राफ से पढ़ने से मिल जाएगा, लेकिन आथर उथर के बारे में पूछेगा ये, ये आप अब बुक पढ़े रहेंगे तभी आप आथर के बारे में बता सकते हैं, ठीक है। आथर मतलब होता है कि ये कवि ना, कवि या लेखक किसने किसके द्वारा लिखा गया वही बताना रहता है आपको। अगला देखिए choose the correct option to answer the following question. ये आपके बुक से सभी सवाल हैं, आप बुक पढ़ लीजिए, ध्यान से जरूर पढ़ लीजिए, तभी आप आंसर दे सकते हैं। जैसे देखिए how many daughters did Ramlal है, मतलब हाउ मेनी डॉटर, रामलाल के कितने पुत्र थे, ठीक है, रामलाल के कितने पुत्र थे, सॉरी रामलाल के कितने पुत्री थी, डॉटर समझ क्या होता है पुत्री ना, तो रामलाल के कितने पुत्री थी, देखिए वन टू थ्री फोर, तो रामलाल के कितने पुत्री थी, टोटल चार पुत्री थी, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सत्रह, at the clinic doctor gave Tricky, मतलब कि क्लिनिक पर डॉक्टर ने ट्रिकी को दिया, ठीक है। तो क्लिनिक पर डॉक-, क्लिनिक पर डॉक्टर ने ट्रिकी को क्या दिया था, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल दिया था, तो ये तो दिया नहीं था। इंजेक्शन दिया नहीं, कोकोलेट्स दिया था नहीं, तो क्या दिया था? No food for two days, दो ले दो दिन के लिए कोई फूड नहीं दिया था। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जितने भी आपके बुक के सवाल हैं वो कोई सवाल आपको सही से आना चाहिए, ठीक है। तो बुक आप ज़रूर से ध्यान से पढ़ लीजिए, तभी आप इन क्वेश्चन जो पूछा गया इसका आंसर आप दे सकते हैं। अठारह नंबर का देखिए, अनिल वास, अनिल वास पंद्रह ईयर्स ओल्ड था, ट्वेंटी फाइव ईयर ओल्ड था, तीस year old, thirty five year old. इसमें से क्या था? अनिल क्या था? पच्चीस ईयर ओल्ड था। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल उन्नीस नंबर का, for what had Lucio saved for hundred francs, यानी हंड्रेड रुपी लूसियो के द्वारा सेव किया गया। किस लिए सेव किया था? तो आप सभी को पता है कि टू बाय एक गन, एक गन खरीदने के लिए उसने सेव किया था, ठीक है। अगला देखिए, who came to Mary Bholi, यानी मैरी भोली को कौन आया, मतलब हु मतलब कौन, केम टू मैरी भोली यानी कि कौन मैरी भोली के पास आया था? प्रेमनाथ आया था, दीनानाथ, हरिनाथ या विश्वम्भर नाथ, ठीक है। तो किस कौन आया था? तो इसका सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? विश्वम्भर नाथ। इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपके प्री बोर्ड और चाहे बोर्ड का एग्जाम हो, इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। अब देखिए यहाँ पार्ट बी स्टार्ट होता है। यहाँ पे पैराग्राफ देता है, पहले रीडिंग करना है, पचास नंबर का इसके आगे आने वाला है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, ये पैराग्राफ आपको देगा, बोर्ड के एग्जाम में थोड़ा सा छोटा देगा, ये बहुत बड़ा दे दिया है। तो देखिए आपके बोर्ड के एग्जाम में छोटा देगा, आप इस पैराग्राफ को पूरा ध्यान से आपको पढ़ना है ना। इस पैराग्राफ को यहाँ तक पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद आपको इधर इससे संबंधित क्वेश्चन पूछता है, तो पैराग्राफ से संबंधित बताए हैं। अब देखिए पैराग्राफ से संबंधित यहाँ पे टोटल पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा है, तीन सवाल पूछा है। तो इसके बारे में आप देखिए, जैसे what kind of effect would cell phones have in classroom, what would be the prime focus of student them. यदि आप पैराग्राफ पढ़ेंगे तो इसका आसानी से उसी में से आंसर मिल जाएगा, ठीक है। देखिए एक क्वेश्चन इधर लग रहा है आपका ना, देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे है आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एक क्वेश्चन यहाँ पे है ए वाला कि if allowed into school how would के cell phone prove to a distraction for student. Student के लिए डिस्ट्रैक्शन के लिए जो सेल फोन होता है कैसे है, यही बताना है। तो ये पैराग्राफ आप जब पढ़ेंगे तो उसमें इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका अगला क्वेश्चन है, ठीक है, what kind of effect cell phone have in classroom, what would be the prime focus of the student से देन. ये क्वेश्चन है सी वाला डी वाला, इन सभी प्रश्नों को आप पढ़ के आप पैराग्राफ में से आंसर निकालना सीख जाइए। यहाँ पर राइटिंग लिखना आपको। दूसरा क्वेश्चन क्या है कि write a letter to your father requesting him to purchase some books and school dress you, यानी कि आपको स्कूल ड्रेस खरीदने के लिए, बुक खरीदने के लिए आपको अपने पिता को क्या करना है, एक लेटर लिखना है। टोटल चार नंबर का क्वेश्चन रहेगा। आर में दिया है write an application to principal of school requesting him to a change the subject, अपने सब्जेक्ट को चेंज करने के लिए प्रिंसिपल को क्या करना है, एक एप्लीकेशन लिखना है। तो दोनों में से जो आपको प्रश्न आएगा वो कर सकते हैं। अब देखिए तीसरा नंबर का सवाल, write report on the Republic Day in your school in about साठ से अस्सी वर्ड्स में लिखना है, ठीक है। तो रिपब्लिक डे पे लिखना है। देखिए इसमें आपको क्या करता है कि जब इस पर रिपोर्ट लिखना रहता है तो यहाँ पे कुछ हिंट्स दे देते हैं, उसी हिंट्स को हेडिंग बना के आपको लिखना रहता है। टोटल छः नंबर का रहेगा। जैसे school decoration, flag hoisting ceremony, culture programme, speech by principal and other dis distribution sweets, ठीक है। इसके बारे में ये हेडिंग है, ये आप हेडिंग बना के इसके बारे में आपको लिखना रहता है। आर करके दिया है, write a article on the Republic Day, यानी रिपब्लिक डे पे क्या करना है, आप ये आर्टिकल लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे टाइम एंड डेट के बारे में, प्रिपरे प्रिपरेशन, चीफ गेस्ट, इसके बारे में हेडिंग बना के इसका आंसर लिख सकते हैं। दोनों छः छः नंबर का है, दोनों में से कोई एक प्रश्न आप कर सकते थे। अब यहाँ देखिए ग्रामर से संबंधित जो प्रश्न पूछता है आपको बता देते हैं। Rewrite the following sentence by changing into indirect speech. Indirect speech दो नंबर का रहेगा। जैसे यहाँ पे देखिए, the teacher said to boys obey you elders, ये यदि आप इसका इनडायरेक्ट बनाते हैं तो टोटल दो नंबर मिलेगा। इसके अलावा देखिए पैसिव वॉइस जो प्रश्न पूछा है, please walk on the right, ये इसका पैसिव बनाते हैं तो दो नंबर। फिर इसके अलावा क्या है, पंक्चुएशन द फॉलोइंग, इसमें पंक्चुएशन का मतलब होता है कहाँ पे कामा लगे, कहाँ पे इन्वर्टेड कामा लगेगा, इसके बारे में आपको सीखना है। यदि आप इसको सही करते हैं तो टोटल दो नंबर। अब देखिए अगला है कि ये आपके हिंदी है तो इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन आपको करना रहता है, टोटल चार नंबर इसमें मिलेगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आपके जो लिटरेचर है यानी कि बुक से जो आपके प्रश्न पूछे जाते हैं, कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, इस प्रश्नों को देख लीजिए आप। यहाँ पे answer the following question in about तीस से चालीस वर्ड्स में देना है। पहला आपका क्या है कि why was Lencho annoyed with the postal employees employees, इस प्रश्न को आप दे सकते हैं या आर में देखिए, आर मतलब होता है दो प्रश्न देगा, दोनों में से एक करना है, टोटल छः नंबर का रहता है, ठीक है। इस प्रश्न को पढ़ के तैयार कर लीजिए। इसके अलावा बी वाला देखिए, describe your review about mister Keesing as a teacher, ठीक है, इसके बारे में, या why did Valli to ride on the bus, इसके बारे में। ये जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। अगला देखिए छठवां नंबर का प्रश्न क्या है कि answer any one of the following about sixty words में देना है, टोटल चार नंबर का प्रश्न पूछता है। देखिए पहला प्रश्न क्या है आपका, इस देखिए दो प्रश्न दिया है, एक प्रश्न करना है, वन ऑफ द फॉलोइंग, देखिए ना वन ऑफ द फॉलोइंग का आंसर मतलब किसी एक का ही आंसर देना है वो। तो who receive the letter and how did the help Lencho, इसके बारे में आंसर दीजिए, या दूसरा प्रश्न है इसको पढ़ के आप आंसर दे सकते हैं। सातवां नंबर का देखिए प्रश्न कैसा पूछता है आपके पेपर में, what does the poet say also the Asian lion in this poem how to tell wild animal, चालीस वर्ड्स में लिखना है, टोटल तीन नंबर का या दिया है। इस प्रश्न को पढ़ के दोनों में से कोई एक प्रश्न का आंसर आपको देना रहेगा।
इसके अलावा राइट द सेंट्रल आइडिया आपको लिखना है। सेंट्रल आइडिया हर साल बोर्ड का एग्जाम हो चाहे प्री बोर्ड का एग्जाम हो, हर साल सेंट्रल आइडिया लिखने के लिए आता है। टोटल तीन नंबर का आएगा। जैसे a tiger in the zoo पे लिखिए, फायर एंड आइस पे लिखिए या द ट्रीज, इन तीनों में से किसी एक पर सेंट्रल आइडिया तीन देता है, तीन पे एक पर एक पे सेंट्रल आइडिया आपको लिखना रहेगा। अगला है कि answer any one of the following about तीस से चालीस वर्ड में देना है, तीन नंबर का रहेगा। जैसे what were the reason for Matilda day unhappiness, इसके बारे में लिखिए या इसके बारे में दो क्वेश्चन, इसमें से एक ही रहेगा। देखिए वन ऑफ द फॉलोइंग लिखा रहेगा तो मतलब होता है कि दो क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपको करना रहता है। अगला है कि answer any one of the following in about sixty words, आप साठ वर्ड्स में देते हैं आंसर तो आपको चार नंबर मिलेगा। जैसे यहाँ पे देखिए why is mister Pumphrey worried about Tricki, ये प्रश्न है, इसके सामने ये प्रश्न है। तो जितने भी प्रश्न बताएं सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी एक प्रकार का वायरल है। ये पिछले साल के पेपरों में कई बार रिपीट भी हो चुका है और यही पेपर जो है प्री बोर्ड का जो पेपर है प्रत्येक स्कूल में पूछा जा रहा है। इन पेपरों को तैयार कर लीजिए, साथ में जितने भी क्वेश्चन आपको बताए हैं उन क्वेश्चनों को प्रैक्टिस आप जरूर कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।